हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम first flight 10th class chapter second short summary पढ़ेंगे, Nelson Mandela long walk to freedom. So start करते हैं। इसमें Nelson Mandela ने क्या-क्या सेक्रीफाइस किए ब्लैक हीरोज़ के लिए, ठीक है, तो इसके बारे में हम एकदम शॉर्ट समरी पढ़ेंगे। The lesson pays tribute to those black heroes and patriots who waged a relentless struggle against the apartheid और the racist regime of South Africa. यहाँ पे जो Nelson Mandela के द्वारा जो ट्रिब्यूट समर्पित किया गया है ना ब्लैक हीरोज एंड देशभक्त, वहाँ के जो देशभक्त थे relentless struggle against the apartheid of the racist regime of South Africa. जो साउथ अफ्रीका, जो साउथ अफ्रीका का जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो ब्लैक्स हीरोज़ पर, वहाँ के जो साउथ अफ्रीका में जो ब्लैक हीरोज़ एंड जो देशभक्त थे वो कंटिन्यूअसली, रिलेंटलेस मीन्स क्या होता है, कॉन्स्टेंटली और कंटिन्यूअसली, रिलेंटलेस मीन्स कॉन्स्टेंटली और कंटिन्यूअसली, ठीक है, इसको याद रखना है। वेज्ड यानी कि इन्फोर्स्ड, उन पे इन्फोर्स्ड किया जाता था, ठीक है, तो वो कंटिन्यूअसली साउथ अफ्रीका में स्ट्रगल कर रहे थे, ठीक है, स्ट्रगल कर रहे थे regime of the South Africa. यहाँ पे एक अपार्थाइड है, अपार्थाइड इसका मतलब क्या होता है, what is apartheid? Apartheid is a discrimination between the blacks and white person, ठीक है, यहाँ पे ब्लैक और वाइट पर्सन को क्या किया जाता था, डिस्क्रिमिनेट किया जाता था, भेदभाव किया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे ये अपार्थाइड आपको याद रखना है, और यहाँ रिलेंटलेस मीन्स कॉन्स्टेंटली कंटिन्यूअसली, ठीक है, वो स्ट्रगल कर रहे थे वहाँ पे। Here we find a description of the inauguration ceremony held in Union Building या यूनियन बिल्डिंग प्रिटोरिया, ठीक है, amphitheatre Pretoria, attend by the politicians and dignitaries from the more than 140 countries. यहाँ पे जो पॉलिटिशियंस और डिग्निटरीज आए थे, है ना, Nelson Mandela के यूनियन बिल्डिंग एम्पी थिएटर प्रिटोरिया, यहाँ पे सेरेमनी को क्या किया गया था, इनॉग्रेशन किया गया था, यानी कि शुभारंभ किया गया था, ठीक है। तो 140 कंट्रीज से पॉलिटिशियन एंड डिग्निटरीज आए थे, लीडर्स आए थे, ठीक है। तो Nelson Mandela, यहाँ पे Nelson Mandela ने क्या मैसेज दिया, Nelson Mandela gives a message of the peace and unity of the mankind, है ना। यहाँ पे Nelson Mandela के द्वारा जो स्पीच डिलीवर किया जा रहा था, वहाँ पीस और यूनिटी के लिए स्पीच को डिलीवर किया जाता, अ, किया जा रहा था, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है, याद रखना है, इम्पोर्टेंट है पीस एंड यूनिटी, ठीक है। ही, he forces a new regime which will be based on the equality of the men and women, ना। यहाँ पे, यहाँ पे मेन जो फोकस था इक्वलिटी को मेंटेन करना था, ठीक है। जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको क्या करना था, रिमूव करना था। तो यहाँ मेन एंड वीमेन के लिए क्या करना था, इक्वलिटी को मेंटेन करना था। जब वो न्यू, अ, एडमिनिस्ट्रेशन लेके आएँगे तो यहाँ पे जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, जो भेदभाव हो रहा है, उसको क्या करना है, इक्वल करना है, ठीक है।
He hopes that in the new regime there will be no exploitation of the man by man. मतलब यहाँ पे कोई एक्सप्लॉइटेशन नहीं होना चाहिए, कोई शोषण क्या नहीं होना चाहिए, शोषण नहीं होना चाहिए मेन बाय मेन में, ठीक है। There will be no room for racism and segregation in the new order. जब वहाँ Nelson Mandela की जो गवर्नमेंट आई थी तो वहाँ पे कोई सेग्रीगेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। सेग्रीगेशन मीन्स आइसोलेशन, ठीक है, सेग्रीगेशन मीन्स आइसोलेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। जो न्यू ऑर्डर आएगा उसमें सभी के लिए क्या होना चाहिए, जो जातिवाद है, भेदभाव है, है ना, वो क्या होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। यहाँ पे किसी को हम आइसो आइसोलेट नहीं करेंगे, सबके साथ हम इक्वल, इक्वल जो इक्वलिटी है उसको हम क्या करेंगे, मेंटेन करेंगे। तो यही long walk to freedom की शॉर्ट समरी है। आपको क्या करना है, इसको पढ़ लेने का है एक बार।